नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin kumar. जमीन के नाम पर करोड़ों की बंदर बांट के अयोध्या कांड की पहली कड़ी में हमने बताया था कि कैसे राम जन्मभूमि ट्रस्ट के साथ मिलकर हरीश पाठक और कुसुम पाठक करोड़ों का खेल खेलते हैं। सवाल उठता है कि यह हरीश पाठक है कौन आदमी? इतना बड़ा खेल खेलने वाला आदमी कोई मामूली आदमी तो होगा नहीं। तो अयोध्या कांड की दूसरी कड़ी में सुनिए कहानी राम भक्त हरीश पाठक की। हरीश पाठक अयोध्या के आसपास के थानों के लिए बड़े मशहूर आदमी हैं। गरीब गुरबों की बचत पर डाका डालने, उन्हें धमकाने और लोगों की जेब पर डाका डालने के आरोपों की गर्म चादर ओढ़कर सोते हैं। और अब तो राम जी के आशीर्वाद से मिनटों में करोड़ों का खेल कर देते हैं। तो क्या हरीश पाठक इतने पवित्र आदमी हैं? जवाब है नहीं। हरीश पाठक यूपी पुलिस की नजरों में एक भगोड़ा है जिसकी तलाश जारी है और जो पूरे 3 साल से मिल नहीं रहा है। पुलिस वालों को क्या पता कि वो राम जन्मभूमि ट्रस्ट वालों की सरपरस्ती में संत हो चुका है। हरीश पाठक पुलिस और कानून से भागता फिर रहा है। यूपी के अलग अलग जिलों में उसके खिलाफ दर्जनों मामले दर्ज हैं। वह इतना बदनाम है कि पुलिस उसके घर की कुर्की तक कर चुकी है। कुर्की समझते हैं ना, घर की चौखट उखाड़ देना। आज भी उसके पास से जब्त कार अयोध्या कैंट थाने में सड़ रही है। उसके पाप के दस्तावेज खोलेंगे, लेकिन पहले समझ लीजिए राम जन्मभूमि उसकी एहसानमंद है कि उसने अपनी जमीन प्रभु की सेवा में अर्पित की। अब सुनिए भगोड़े हरीश पाठक की पूरी कहानी। 2009 में हरीश ने अपनी पत्नी कुसुम पाठक, बेटे विकास पाठक और 4 दूसरे लोगों के साथ मिलकर साकेत गोट फार्मिंग लिमिटेड नाम की कंपनी बनाता है। यह एक तरह की चिटफंड कंपनी थी। 4-5 हजार 5-5 हजार रुपए के बॉन्ड के नाम पर उसने हजारों लोगों को झांसे में लिया। वो वादा करता था कि 3.5 साल में रकम 8,000 रुपए हो जाएगी और नहीं तो 2 बकरी देंगे। मजदूरी करने वालों, किसानों और कारोबारियों से लेकर हजारों नौकरी पेशा लोगों तक को उसने अपने जाल में फंसाया। लेकिन 42 महीने पूरे होने से पहले ही हरीश पाठक, उसकी पत्नी कुसुम पाठक, बेटा विकास पाठक समेत पूरी कंपनी रफू चक्कर हो गई। ब्याज तो छोड़िए, लोगों का मूल तक लेकर पाठक फरार हो गया। लोगों ने एजेंटों को पकड़ा। अयोध्या में पाठक के खिलाफ धरने प्रदर्शन हुए और जब जेल जाने की बारी आई तो उसके गुंडे लोगों को धमकाने लगे।
थक हार कर निवेशकों ने उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराना शुरू किया। न्यूज लॉन्ड्री की एक रिपोर्ट कहती है कि इसे लेकर हरीश पाठक, कुसुम पाठक और उसके बेटे विकास पाठक के खिलाफ पहली एफआईआर अयोध्या के ही कैंट थाने में 2016 में दर्ज हुई। इसके बाद तो यूपी के अलग अलग जिलों में उसके खिलाफ मुकदमों की झड़ी लग गई। बाराबंकी से लेकर संत कबीर नगर, गोंडा और बस्ती बहराइच तक शिकायतों का अंबार लगा हुआ है। पाठक के लूटे हुए कई लोग अभी भी एफआईआर दर्ज कराने की कोशिश कर रहे हैं। हर एफआईआर में उसके खिलाफ जालसाजी, वादा खिलाफी, चोरी और बेईमानी जैसी संगीन धाराएं हैं, लेकिन वो न तो किसी जांच में शामिल हुआ और न ही अदालत जाता था पेशी पर। हार कर बाराबंकी की हैदरगढ़ पुलिस ने हरीश पाठक के बेटे विकास पाठक को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया। इन दिनों वो जमानत पर राम जी की सेवा कर रहा है। हरीश पाठक तो पुलिस की फाइल में 16 अगस्त 2018 से ही फरार है। फरार है मतलब मिल नहीं रहा है। हरीश पाठक पर जालसाजी के आरोप दिल दहला देने वाले हैं। सुनील शुक्ला नाम के एजेंट ने पाठक परिवार के झांसे में आकर लोगों के 40 लाख रुपए निवेश करवा दिए थे, लेकिन किसी को भी एक रुपया वापस नहीं मिला। उनमें से ज्यादातर लोग बहुत गरीब थे और पेट काटकर अपनी सारी बचत हरीश पाठक के हवाले कर दी थी, लेकिन रकम वापस मांगने पर वो उन्हें धमकाने लगा। हार कर एफआईआर दर्ज करानी पड़ी, बेटा जेल चला गया। उन्होंने न्यूज लॉन्ड्री से कहा कि जब बेटा फंस गया तो हरीश पाठक ने 23 जनवरी 2021 को हाई कोर्ट में समझौता किया। लिखित में वादा किया कि 6 महीने के भीतर सारी रकम वापस कर देंगे, लेकिन 5 महीने गुजर जाने के बाद भी उसने केवल 7.5 लाख रुपए चुकाए हैं। ब्याज छोड़ दीजिए, मूल के भी 32.5 लाख रुपए हरीश पाठक पर एक एजेंट के बकाया है। इसी तरह गोंडा के राम सागर ने भी हरीश पाठक पर अयोध्या के कैंट थाने में मुकदमा दर्ज कराया है। राम सागर भी पाठक की कंपनी के एजेंट थे। उसके झांसे में आकर उन्होंने लोगों के 90 लाख रुपए कंपनी में निवेश करवाए। इनमें से 30 लाख रुपए खुद राम सागर ने लगाए थे। किसी को एक पाई भी वापस नहीं मिली। कई लोगों ने तो मजदूरी करके और घर के बर्तन बेचकर पैसे लगा दिए थे कि अच्छे दिन आएंगे। इसी तरह संत कबीर नगर के राकेश पाठक ने भी 2009 से 2013 के बीच 40 लाख रुपए निवेश करवाए। बॉन्ड की मियाद पूरी हुई तो निवेशकों ने पैसे वापस मांगे। जब राकेश ने हरीश पाठक से संपर्क किया तो उसने सीधे मना कर दिया। उन्हें भी हार कर पाठक परिवार पर मुकदमा दर्ज करवाना पड़ा।
जब मुकदमों की बाढ़ आ गई तो पुलिस हरीश पाठक की तलाश करने लगी, लेकिन यह तलाश केवल एक नाटक थी। वो मजे से उसी अयोध्या में जमीन के सौदे कर रहा था और पुलिस आंख बंद किए हुए थी। जब वो बरसों बरस यूपी के धृतराष्ट्र पुलिस को नजर नहीं आया तो 2018 में उसे भगोड़ा साबित कर दिया। लेकिन हद तो यह है कि एक भगोड़ा और जालसाजी धोखाधड़ी का आरोपी बाकायदा रजिस्ट्रार ऑफिस में आकर डंके की चोट पर राम जन्मभूमि ट्रस्ट को जमीन बेचता है और आराम से चाय नाश्ता गप हाँकता निकल जाता है। इंतहा यह है कि पूरी अयोध्या को पता है कि हरीश पाठक भगोड़ा है। जमीन की रजिस्ट्री में खुद अयोध्या के मेयर ऋषिकेश उपाध्याय फोटो खिंचवाते हैं गवाह के तौर पर, उनके साथ पुलिस वाले भी होते हैं। खुद जिले के डीएम राम जन्मभूमि ट्रस्ट के ट्रस्टी हैं, लेकिन किसी को हरीश पाठक नजर नहीं आता। जब राम जी की कृपा होती है तो ऐसे ही होती है। गरीबों, किसानों और मजदूरों को लूटने वाले अपराधी को बड़े बड़े लोग महात्मा साबित करने में जुट जाते हैं और उसके सताए हुए लोगों को पापी और खलनायक। यूपी पुलिस को आज भी नहीं पता कि हरीश पाठक कहां है, उसे जमीन खा गई या आसमान निगल गया, राम ही जाने। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अयोध्या कांड की अगली कड़ी में दिखाएंगे जो जमीन ट्रस्ट ने खरीदी है वो असल में किसकी है और उसका इतिहास क्या है। अगर आपने अभी तक Article 19 India को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों, परिचितों, रिश्तेदारों के बीच हमारे वीडियो लिंक्स को शेयर कीजिए, साझा कीजिए। नमस्कार।